नूह हिंसा को लेकर गोविंदा के ट्वीट ने सोशल मीडिया पर मचाया गदर, एक्टर बोले- मेरा अकाउंट हैक हो गया है। हरियाणा के नूंह में जलाभिषेक यात्रा के दौरान भड़की हिंसा ने एक बार फिर से पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। हिंसा को लेकर फैले आक्रोश के बीच बॉलीवुड एक्टर गोविंदा के एक ट्वीट की खूब चर्चा हो रही है। धर्मेंद्र को लिप किस करने के विवाद पर शबाना आज़मी ने तोड़ी चुप्पी, बयान से फिर मचाया तहलका। बेटे के लिए शिक्षा प्रणाली से कोर्ट में भिड़े पंकज त्रिपाठी, शिवदूत अक्षय ने दिया भक्त का साथ। अक्षय कुमार की upcoming movie oh my God two का दमदार ट्रेलर रिलीज हो गया है, जिसका फैंस को कई दिनों से इंतजार था। चौदहवें भारतीय फिल्म फेस्टिवल में होगा रानी मुखर्जी का जलवा, मास्टर क्लास का करेंगी आयोजन। कला निर्देशक नितिन देसाई ने की थी आत्महत्या, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हुई पुष्टि। नितिन देसाई का पोस्टमार्टम एक्सपर्ट पैनल ने किया है। शुरुआती परिणाम के मुताबिक आर्ट निर्देशक की मौत फांसी लगाने से हुई है। विवेक अग्निहोत्री ने फिर खोला बॉलीवुड का कच्चा चिट्ठा। लोनली डेथ्स पर जाहिर किया दुख। नितिन देसाई के असामयिक निधन से पूरा बॉलीवुड सकते में है। इसी कड़ी में फिल्म मेकर विवेक अग्निहोत्री ट्विटर पर इंडस्ट्री का कच्चा चिट्ठा खोलते नजर आए हैं। साथ ही लोनली डेथ्स पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। फिल्म सिटी परियोजना को लेकर सीएम योगी का बड़ा बयान, बोले- छह महीने के भीतर पूरा होगा काम। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने फिल्म सिटी परियोजना को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इस परियोजना का काम छह महीने के भीतर पूरा हो जाना चाहिए। एमएससी बैंक से नितिन देसाई ने किया था लोन के लिए संपर्क, अध्यक्ष वीवी अनास्कर ने किया खुलासा। बिग बॉस ओटीटी टू का पहला फाइनलिस्ट पूजा भट्ट को हटाकर अपनी जगह की पक्की। अब खबर आ रही है कि अभिषेक मल्हान ने पूजा भट्ट को हटाकर फाइनल्स में अपनी जगह बना ली है। नितिन देसाई के सम्मान में घूमर का ट्रेलर लॉन्च इवेंट स्थगित, अभिषेक बच्चन ने बताया अब कब होगा रिलीज। ऐसी अपडेट के लिए देखते रहिए entertainment digest metromirror dot com.